हेलो, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं World map, और World map में पहले पढ़ रहे हैं एशिया महाद्वीप, ठीक है। और एशिया महाद्वीप में हम लोगों ने अधिकतर वीडियो कंप्लीट कर चुके हैं, केवल अधिकतर भाग कंप्लीट हो चुका है, केवल कुछ ही भाग बचे हैं एशिया महाद्वीप खत्म होने में, ठीक है। क्या क्या हम लोगों ने एशिया महाद्वीप के बारे में पढ़ा है पहले उसको एक बार देख लेते हैं क्या क्या पढ़े हैं, ठीक है। तो एशिया महाद्वीप के बारे में देखते हैं। देखिए यह है एशिया महाद्वीप, और एशिया महाद्वीप में हमने क्या क्या पढ़ा है तो देखिए पहले हम लोगों ने पढ़ा सार्क कंट्रीज, ठीक है। सार्क कंट्रीज़ के बाद हम लोगों ने पढ़ा एशियन कंट्रीज़, ठीक है। इसको अलग अलग खंड में बांट कर पढ़ रहे हैं। फिर उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा ईस्ट एशिया, ठीक है। फिर उसके बाद पढ़ा Middle East. अब इसमें कितने कितने देश हैं, देशों के बारे में एक बार देखते हैं। देखिए देखिए सार्क में कितने कंट्री थे, आठ कंट्री। पहला यहाँ था मालदीव, मालदीव के बाद ऊपर श्रीलंका, फिर भारत, फिर पाकिस्तान, फिर अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के बाद नेपाल, फिर भूटान, फिर यहाँ बांग्लादेश, उसके बाद म्यांमार, फिर थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया, वियतनाम, फिर उसके बाद ये बड़ा सा इंडोनेशिया, फिर उसके ऊपर मलेशिया, मलेशिया के नीचे यहाँ है सिंगापुर, सिंगापुर के यहीं पर है ब्रुनेई, ठीक है, छोटा देश है ब्रुनेई। फिर यहाँ है फिलीपींस, उसके बाद यहाँ पर ताइवान, हालांकि ताइवान को चीन अपना देश बताता है। फिर उसके बाद यहाँ पर जापान, फिर उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया, चीन, ठीक है। और चीन के बाद ऊपर यहाँ पर दिख रहा है मंगोलिया। और इतना कंट्री तो हम लोगों ने पढ़ लिया है। इसके बाद पढ़ रहे हैं Middle East. Middle East भी हम लोग पढ़ चुके हैं। अब उसके बाद क्या पढ़ेंगे, काकेशस देश, ठीक है। Middle East में कितने देश आते हैं, पांच देश आते हैं। कौन कौन देश थे, देखिए यहाँ पर था कजाकिस्तान, फिर उसके बाद किर्गिस्तान, फिर यहाँ तजाकिस्तान, फिर यहाँ तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। तुर्कमेनिस्तान के बाद यहाँ पर कौन था, उज्बेकिस्तान, ठीक है। तो ये पांचों देश के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया है। आज पढ़ेंगे अगला, ठीक है। अगला यहाँ पर कौन देश है, काकेशस देश। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे गल्फ कंट्री, ठीक है। यहाँ पर सत्रह देश है, पहले काकेशस देश के बारे में देखते हैं। देखिए काकेशस देश में तीन देश आते हैं और वह तीनों छोटे छोटे देश हैं, जूम करके देखते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर तीन देश दिखेंगे, कौन कौन, यहाँ पर एक दिखेगा जॉर्जिया, जॉर्जिया के नीचे है अर्मेनिया, यहाँ पर फिर है अजरबैजान, ठीक है। कौन कौन देश काकेशस में, तीन, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Georgia, Armenia, Azerbaijan. कौन, जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान। इसका नाम काकेशस देश क्यों पड़ा, क्योंकि इन तीनों देशों से होकर एक पर्वत गुजरता है, ठीक है, पर्वत श्रृंखला गुजरती है जिसका नाम है काकेशस। तो उसी के नाम पर इन तीनों इन तीनों देशों को काकेशस देश कहा गया, ठीक है। काकेशस देश रूस में भी फैला है, ये वाला ऊपर वाला जो येलो कलर में दिख रहा है, यह येलो कलर का जो एरिया दिख रहा है यह रूस का भाग है, ठीक है। और काकेशस पर्वत पर ही यूरोप का सबसे ऊंचा पर्वत जिसका नाम क्या है, माउंट एल्ब्रूस, ठीक है, मा, माउंट एल्ब्रूस।
और जिसकी ऊंचाई है पाँच हज़ार छः सौ बयालीस, ठीक है। यह यूरोप का सबसे ऊंचा पर्वत है, इसी पर स्थित है। कहाँ पर है? रूस में, ठीक है। रूस यूरोप में भी आता है और एशिया में, लेकिन इसकी राजधानी है यूरोप में, इसीलिए किसी भी देश को उसकी राजधानी से गिना जाता है, ठीक है। तो सबसे ऊंचा पर्वत माउंट एल्ब्रुस कहाँ पर है? रूस में है, काकेशस श्रेणी पर ही स्थित है। अब देखिए काकेशस देश में तीन देश आते हैं। पहला देश है जॉर्जिया, ठीक है। अब देखिए जॉर्जिया के बारे में देखते हैं। जॉर्जिया, आर्मेनिया और अजरबैजान, यह तीनों देश जो हैं पेट्रोलियम के भंडार हैं इन तीनों देश के पास, ठीक है। क्योंकि यह पर्वतीय क्षेत्रों में आते हैं और इनके अगल-बगल सागरी वाला क्षेत्र है, ठीक है। और सागरी वाले क्षेत्र में हम जानते हैं कि पेट्रोल बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है, तो यह तीनों देश पेट्रोलियम के भंडार हैं। और आर्मेनिया और अजरबैजान, यहाँ पर देखिए यह ग्रीन वाला है जॉर्जिया, और यहाँ पर है अजरबैजान, और यह है आर्मेनिया। आर्मेनिया पूरी तरीके से भू आबद्ध देश है, ठीक है। दोनों देशों के बीच में जो बफर जोन, बफर जोन में है आर्मेनिया, ठीक है। इसके अगल-बगल कोई भी सागर नहीं है। और जो अजरबैजान है यह कैस्पियन सी से लगता है, और जॉर्जिया जो है ब्लैक सी से लगता है, ठीक है। कैस्पियन सी से टोटल कितने देश लगते हैं? टोटल पाँच देश लगते हैं। और पांचों देश कौन-कौन से हैं उसको याद करने की एक ट्रिक भी है, ठीक है। ट्रिक भी देखेंगे, पहले देखते हैं कौन-कौन देश लगते हैं। देखिए कैस्पियन सी से इधर लगता है कजाकिस्तान, और कैस्पियन देश से दूसरा देश है यहाँ पे तुर्कमेनिस्तान, और नीचे से है कौन? ईरान, और यहाँ पर है आर्मेनिया, और इधर से है रूस। कितने देश हो गए? पाँच, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच। और इसको कैसे याद कर सकते हैं, एक ट्रिक भी है, ठीक, ठीक है। ट्रिक देखिए, उसका नाम है के आर ए टी आई, ठीक है। कृति याद कर सकते हैं पांचों देश के, पांचों देश को याद करने के लिए। के से कजाकिस्तान, आर से रसिया, ए से अजरबैजान, और टी, टी से क्या हो गया, टी से कौन हो गया, तुर्कमेनिस्तान, और आई से हो गया ईरान, ठीक है। अब इसके बाद नीचे है आर्मेनिया और अजरबैजान। अभी हाल ही में आर्मेनिया और अजरबैजान में सीमा विवाद था, ठीक है। दोनों देशों के बीच में युद्ध भी हुआ था। क्यों हुआ था युद्ध, उसके बारे में देखते हैं। देखिए यहाँ पर ये वाला जो कंट्री है आर्मेनिया, और यहाँ पर है अजरबैजान, ठीक है। देखिए यहाँ पर देखिए, यह वाला कंट्री आर्मेनिया का हो गया और यह वाला अजरबैजान का हो गया, ठीक है। और यहीं पर एक दोनों देश सटे हुए हैं, और यहीं पर एक छोटा सा भाग था, देखिए इसको जूम करके देखते हैं, ठीक है। यह नीचे वाला कंट्री कौन है, आर्मेनिया है, और यह ऊपर कौन है, अजरबैजान है। और यह जो नीला कलर वाला भाग दिख रहा है यह किसका था, यह अजरबैजान का था, लेकिन स्थित कहाँ था, आर्मेनिया में स्थित था। यह कैसे, ठीक है, जब उन्नीस सौ इक्यानवे में शीत युद्ध के बाद बंटवारा हुआ था रूस का, तो रूस पंद्रह देशों में टूटा था। पांच इधर हो गए थे Middle East वाले और तीन इधर हो गए थे जॉर्जिया, आर्मेनिया और अजरबैजान, और तीन बाल्टिक देश जो रूस में है आगे पढ़ेंगे, ठीक है, तीन बाल्टिक देश थे और तीन और मोल्डोवा, यूक्रेन, बेलारूस। तो यह तीनों जो देश थे शीत युद्ध के दौरान ही रूस से टूटे थे। तो रूस जो है ये वाला भाग जो नीला कलर का दिख रहा है इसका नाम क्या था, नागोर्नो काराबाख, ठीक है, नागोर्नो काराबाख यह रूस का ही था, लेकिन रूस ने किसे दे दिया था, रूस ने दे दिया था अजरबैजान को। लेकिन आ, रूस ने दिया था अजरबैजान को और इधर आर्मेनिया कहता था कि यह मेरा है, ठीक है। इसी भाग को लेकर के अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में युद्ध भी हुआ था, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा कि झगड़ा का कारण क्या था, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं आगे। अब आगे कौन से देश आएंगे, आगे देश आएंगे यह सत्रह, जिसका नाम है, जिसे कहते हैं Middle East, ठीक है। अब Middle East के बारे में देखते हैं दूसरे नक्शे में। देखिए इसे Middle East क्यों कहते हैं, जबकि यह तो पूरी तरीके से एशिया के वेस्ट में है, ठीक है। देखिए ये एशिया हो गया तो ये एशिया के वेस्ट में स्थित है, लेकिन इसे Middle East क्यों कहा जाता है इसके बारे में समझ लीजिए। उससे पहले देखिए यहाँ पर यह जो पांचों कंट्री थे इसे सेंट्रल एशिया में कहा जाता था, क्योंकि एशिया यह वाला एरिया रहा और बीचों बीच एशिया में है तो इसे सेंट्रल एशिया कहते थे। लेकिन यह वाला जो एरिया है जिसे हम लोग Middle East कहते हैं, तो इसे Middle East कहने का कारण इसलिए है क्योंकि इसे पूरी दुनिया के सापेक्ष में देखा जाता है, ठीक है। तो यह पूरी दुनिया है और पूरी दुनिया के सापेक्ष में देखेंगे तो यह मिडिल में पड़ता है, ठीक है, और मिडिल के बाद भी यह ईस्ट में पड़ता है। क्यों? क्योंकि इसके बाद इधर जो एरिया है यह सब तो सागर है, ठीक है, और चाइना के बाद इधर जो एरिया है यह ईस्ट ही कहा जाएगा। ईस्ट क्यों? क्योंकि इधर देखिए पूरी दुनिया के जब सापेक्ष में देखेंगे तो यह ईस्ट में ही दिखेगा। देखिए देखिए ये वाला एरिया ईस्ट में हुआ ना, ठीक, और यह मिडिल में भी है तो इसे Middle East कहते हैं। अब Middle East में टोटल कितने देश आते हैं? सत्रह देश आते हैं। तो उस सत्रह देशों के नाम आज याद करेंगे और फिर उसके बाद सत्रह देशों के बारे में डिटेल से देखेंगे, ठीक है। तो पहले नाम याद करते हैं। देखिए देखिए स्टार्ट करते हैं तुर्की से। यहाँ पर है तुर्की, ठीक है, तुर्की के नीचे यहाँ पर है साइप्रस, तुर्की साइप्रस, ठीक है, तुर्की साइप्रस। फिर इसके बगल में सीरिया, और सीरिया के जस्ट बगल में यह छोटा सा है लेबनान, ठीक है। देखिए यह है तुर्की, और तुर्की के नीचे यहाँ पर है साइप्रस, ठीक है, यह द्वीपीय देश है तुर्की साइप्रस। क्या हो गया? तुर्की साइप्रस। यह दोनों दोनों देश जो हैं एशिया में है, लेकिन इसे आ, इनका जो कल्चर है ये पूरी तरीके से यूरोप से मिलता जुलता है, ठीक है, इसीलिए यह यूरोपीय यूनियन के सदस्य भी हैं और लेकिन यह देश पूरी तरीके से एशिया में स्थित है। जबकि तुर्की जो है, तुर्की का आ, कुछ भाग यूरोप में स्थित है और कुछ भाग एशिया में स्थित है। जो भाग यूरोप में स्थित है इसे कहते हैं अंतोलिया, ठीक है। अंतोलिया से अंतोलिया का पठार भी आता है कहाँ पर, इसी तुर्की के अंतर्गत, ठीक है। तो यहाँ पर है तुर्की, तुर्की के नीचे है साइप्रस, ठीक है। तो कितने देश हो गए, तुर्की साइप्रस, तुर्की साइप्रस। उसके बगल में यहाँ पर है सीरिया, ठीक है, तुर्की साइप्रस सीरिया। और सीरिया के बगल में यहाँ पर है लेबनान, ठीक है। कलर चेंज करके दिखाते हैं, देखिए यहाँ पर है लेबनान, यह भी पूरी एकदम छोटा सा देश है और सीरिया में ही, सीरिया के बगल में स्थित है, ठीक है। तो कितने देश हो गए, चार देश। चारों कौन कौन से हो गए, देखिए तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान, तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान। फिर उसके बाद जो अगला देश है, अगला देश के बारे में देखते हैं। देखिए यहाँ पर है इजराइल, ठीक है, इजराइल, और इजराइल में ही बसा है फिलिस्तीन, ठीक है। इजराइल फिलिस्तीन, इजराइल फिलिस्तीन, पहले फिलिस्तीन देश था और फिलिस्तीन में ही ला करके इजराइल को बसाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया इजराइल फिलिस्तीन। कितने देश हो गए अब तक, देखिए तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान, तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान इजराइल, फिर इजराइल में यह फिलिस्तीन, ठीक है। तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान इजराइल फिलिस्तीन। अब उसके बाद देखिए जो अगला देश है यहाँ पर है जॉर्डन, ठीक है, जॉर्डन, और नीचे है मिस्र। मिस्र जो आता है अफ्रीका में, लेकिन Middle East में इसको भी काउंट किया जाता है मिस्र को, ठीक है। तो कितने देश हो गए, तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान फिलिस्तीन इजराइल, इजराइल के बाद जॉर्डन मिस्र, ठीक है। तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान इजराइल फिलिस्तीन जॉर्डन मिस्र। फिर उसके बाद अगला देश है यहाँ पर देखिए, यह बड़ा वाला भाग है सऊदी, ठीक है, सऊदी, और सऊदी के जस्ट नीचे यहाँ पर है यमन, ठीक है, यमन, सऊदी यमन, और उसके बगल में ओमान, ठीक है, Saudi Yemen Oman, Saudi Yemen Oman, Saudi Yemen Oman. फिर से एक बार सबको देखते हैं, देखिए तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान, तुर्की Cyprus Syria Lebanon Israel फिलिस्तीन, इजराइल फिलिस्तीन मिस्र जॉर्डन, मिस्र जॉर्डन। फिर उसके बाद यहाँ पर आ गया Saudi Yemen Oman, Saudi Yemen Oman. फिर उसके बाद यहाँ पर है यूएई, ठीक है, यूएई जिसे कहते हैं संयुक्त अरब अमीरात। तो यूएई, यूएई के बाद यहाँ पर हो गया, देखिए कितने अब तक हो गए, सबको एक बार फिर देखते हैं। देखिए यहाँ पे तुर्की, तुर्की के बाद साइप्रस, तुर्की साइप्रस, यहाँ पर है सीरिया, सीरिया के बाद लेबनान, तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान, तुर्की साइप्रस सीरिया लेबनान। यहाँ पर है इजराइल, इजराइल के बगल में यह फिलिस्तीन, इजराइल फिलिस्तीन, इजराइल फिलिस्तीन। यहाँ पर है जॉर्डन, जॉर्डन के बाद मिस्र, जॉर्डन मिस्र, जॉर्डन मिस्र, सऊदी, सऊदी के बाद यमन, यमन के बाद ओमान, ओमान के बाद यूएई, यूएई यहाँ पर है कतरीन, कतर, कतर के बाद बहरीन, कतर बहरीन, कतर बहरीन। फिर यहाँ पर है कुवैत, कुवैत के बाद है इराक, इराक के बाद है ईरान। सत्रह देश कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। फिर से एक बार देखते हैं, तुर्की साइप्रस, ठीक है, देखिए, तुर्की, Cyprus, Syria, Lebanon, Israel, फिलिस्तीन, जॉर्डन, मिस्र, सऊदी अरब, Yemen, Oman, UAE, Qatar, Bahrain, Kuwait, Iraq, Iran, ठीक है। इस तरीके से सत्रह देश कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। आंख बंद करके तीन चार बार जल्दी जल्दी बोलिए, ठीक है, समझ करके नक्शे को दिमाग में बैठा करके याद हो जाएगा। देखिए, तुर्की, Cyprus, Syria, Lebanon, Israel, फिलिस्तीन, जॉर्डन, मिस्र, सऊदी अरब, Yemen, Oman, UAE, Qatar, Bahrain, Kuwait, Iraq और ईरान, ठीक है। इस तरीके से सत्रह देश कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। तो अब एक एक देश के बारे में पूरी तरीके से डिटेल से देखेंगे। देखिए, पहले देखते हैं तुर्की पर, तुर्की के बारे में। यह है तुर्की। तुर्की जो है यह मुस्लिम बहुलता वाला देश है, ठीक है। और तुर्की जो है आज के समय तो छोटा है, लेकिन यह द्वितीय विश्व युद्ध के समय बहुत ही बड़ा था और उस बड़े भाग को द्वितीय विश्व युद्ध के बाद तोड़ दिया गया, ठीक है, अलग-अलग भागों में टूट गया, जिसमें से एक भाग हुआ तुर्की। और तुर्की का एक भाग है जो कि यूरोप में पड़ता है और उसका क्या नाम है, उसका नाम है इस्तांबुल, ठीक है। तुर्की के जो भाग यूरोप में पड़ता है उसकी राजधानी है इस्तांबुल, और जो भाग एशिया में उसे कहते हैं तुर्की, इसकी राजधानी है अंकारा, ठीक है। और तुर्की का जो भाग एशिया में स्थित है उसे एशिया माइनर कहते हैं और इसका लगभग सत्तानवे परसेंट भाग एशिया में ही स्थित है और इसकी राजधानी अंकारा है, ठीक है। और तुर्की में ही है अंतोलिया का पठार। और तुर्की का भाग जो यूरोप में पड़ता है उसे कहते हैं थरेस, ठीक है। और थरेस की राजधानी क्या है, इस्तांबुल, और इसका केवल तीन परसेंट भाग ही यूरोप में है और बाकी सत्तानवे परसेंट एशिया में स्थित है, ठीक है। और तुर्की जो है नाटो का सदस्य भी है। और तुर्की में वान झील है जो कि सबसे खारा झील है, ठीक है। वान झील तुर्की में ही स्थित है जो कि दुनिया की सबसे खारा झील है। और तुर्की में ही एक और झील है, ठीक है, जिसका क्या नाम है। और तुर्की जो है काला सागर और इधर काला सागर और इधर भूमध्य सागर, ठीक है। तुर्की के ऊपर कौन सा सागर है, काला सागर, और तुर्की के नीचे भूमध्य सागर है, ठीक है। यह इन दोनों सागरों से अलग होती है। और ठीक है, तो इतना भाग हम लोगों ने जाना और इसके बाद जो अगले अगले देश बचते हैं Middle East के, उनको अगली वीडियो में कवर कर लेंगे, ठीक है। जाते जाते एक बार Middle East में कितने देश हैं सबके बारे में जान लेते हैं। देखिए Middle East में कितने देश हैं, सत्रह देश। कौन कौन से हैं, यहाँ पर है तुर्की, साइप्रस, सीरिया, लेबनान, फिर यहाँ पर है इजराइल, फिलिस्तीन, ठीक है। इजराइल फिलिस्तीन के बाद यहाँ जॉर्डन, यहाँ पर मिस्र, फिर सऊदी अरब, Yemen, Oman, UAE, Qatar, Bahrain, Kuwait, Iraq, Iran, ठीक है। इस तरीके से जितने भी सत्रह देश थे Middle East के बारे में हम लोगों ने नाम आसानी से याद कर लिया, ठीक है। उम्मीद करते हैं याद हो गया होगा, ठीक है। नहीं याद हुआ है तो तीन चार बार बोलिए, याद हो जाएगा। अब जितने भी देश बच गए हैं इसमें Middle East में, अगले वीडियो में इसको कंप्लीट कर लेंगे, फिर उसके बाद एशिया के अलावा, ठीक है, यूरोप देश पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, जय हिंद।